हेलो दोस्तो टेकफा चैनल में आप सभी का एक पर फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डाइलर पैड के बारे में आप अपने डाइलर पैड में जाते हो तो वही नॉर्मल तरीके से आपको देखने को मिल जाता होगा आपका डाइलर पैड यह तो आपका यहाँ पे बिल्कुल मजा नहीं आता होगा मगर आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने फोन डाइलर पे अपनी फोटो या अपनी खुद की फोटो या अपनी गल्फिन का फोटो लगा सकते हो जो यहाँ पे देख सकते हो कितना क्वामाल का लग रहा है मैंने यहाँ पे अपने डाइलर पैट पे एक मॉडल का फोटो लगाया है जो काफी खुबसूरत आपको देखने में लगता होगा तो कुछ इस तरह से आप भी अपने डाइलर पैट पे खुद का फोटो या अपनी गल्फिन का या वीडियो भी लगाना चाहते हो ना तो वीडियो भी आप यहाँ से लगा सकते हो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस आपको एक चोटी सी काम कर देना है यदि चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किये न तो लाल बला बटन दबा के चैनल को सस्क्राइब कर दीजगा साथ में all notification bell एक उनको जरूर दबाएगा तक कि आने वाला वीडियो का notification आप लोगो मिलता रहा है वीडियो को like कर दीजगा comment section में एक comment कर लिक करके ज़रूर बताना है कि आपको ये phone dialer आपको कैसा लगा या कोई सवाल हो तो आप मेरे comment में पूछ सकते हो ये सब करने के बाद आपको एक application का जोध परेगा तो title पर किलिक करेंगे description में आपको application का link मिल जागा वीडियो के नीचे ही तो आप application को download कर लिजगा ठीक है मैंने already app को download करके रखा है तो simple ये application को open करना है आप ध्यान से देखेगा यहाँ पर आपको touch करना है ये खुद जहाँ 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 पर बोलेगा आपको touch करने के लिए वहाँ वहाँ आपके touch करना है तो यहाँ पे जो भी आपको पर्मीशन भी मांगेगा पर्मीशन भी दे दीजेगा तो मैंने यहाँ पे टच कर दिया है जहाँ जहाँ पे इस पे यहाँ पे किलिक करिएगा डबल टैप कर दीजेगा फिर यहाँ पे किलिक करना है यहाँ पे किलिक करना है यहाँ पे सारा दे दिआ है आपको यहां पर दीख राओगा जो भी पर्मीशन मांगें ठीक है पर्मेशन देने के लुलैंजे आपको बैक कर देना है तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ फोटो या वीडियो लगाना है तो यहाँ पे पिक गिलेरी में किलिक करिएगा तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा तो आपको यहाँ पे टच करना है टच करेंगे तो सीधा आपके gallery में आ जाएगा तो आपको जो photo लगाना उस पे click करिए और इसको simple यह आप यहाँ पे crop कर सकते हो तो यहाँ पे मैंने crop कर दिया है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा उसके बाद apply पे click करिएगा तो successfully यहाँ पे लग चुका है तो यहाँ पे देख सकते हो successfully मुझे भी बताओ तो वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें ज्यादा ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को share करें चलिए फिर मिलें किसी दूसरे वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखे take care and bye